नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त राजेंद्र आपके लिए हिंदी विषय पर आज दूसरा वीडियो लेकर आया हूँ। आज हम हिंदी में वर्णों के प्रयोग को देखेंगे कि वर्णों का प्रयोग हम किन किन रूपों में करते हैं, वर्ण कितने प्रकार के होते हैं आदि। पिछला वीडियो आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज का वीडियो। दोस्तों, हमें हिंदी को समझना है, याद बहुत कम करना है। यदि हम याद ज़्यादा करेंगे, कम समझेंगे तो क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाएंगे, क्योंकि याद किया हुआ हम भूल जाते हैं और समझी हुई चीज़ हम नहीं भूलते हैं। तो चलिए समझते हैं आज का हिंदी वीडियो और कुछ कुछ चीज़ें याद करते हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों, आपके लिए ये प्रश्न दिए गए हैं, तो आप पहले प्रश्न देखिए, फिर हम स्टार्ट करेंगे। पहला प्रश्न है, निम्न में से किस अक्षर का उच्चारण मुंह प्लस नाक से नहीं होता? तो देखिए ङ, ञ, म, ब। देखिए आप बोलकर देखिए, आपको पता चल जाएगा। निम्न में से किस अक्षर का उच्चारण ओठों से नहीं होता है? तो देखिए उ, फ, उ, त। तीसरा क्वेश्चन है, छ किन दो शब्दों से मिलकर बना है? क धन छ, क धन श, क धन च, क धन इ। अगला क्वेश्चन है, भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या होती है? शब्द, व्यंजन, वर्ण या स्वर। निम्न में से कौन सा संयुक्त व्यंजन है? देखिए ड़, ज्ञ, ड़, ञ। छठवां क्वेश्चन है, क वर्ग उच्चारण की दृष्टि से निम्न में से क्या है? ओष्ठ, कंठ, नासिक्य, तालु। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा अघोष वर्ण है? अ, ज, ह, स। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा ह्रस्व स्वर नहीं है? अ, ई, ई, उ। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा अयोगवाह वर्ण है? अ, क, त, अम। निम्न में से कौन सा वर्ण ट वर्ग का नहीं है? ठ, ड, ण, घ। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस वर्ग के व्यंजन य, र, ल, व हैं? तो देखिए तालव्य, ऊष्म, अंतस्थ, ओष्ठ। अगला क्वेश्चन है, भाषा निर्माण की इकाइयों का सही क्रम है? शब्द, ध्वनि, वाक्य, पद। शब्द, वाक्य, ध्वनि, पद। पद, वाक्य, ध्वनि, शब्द। ध्वनि, शब्द, पद, वाक्य। तो दोस्तों अब हम आगे स्टार्ट करते हैं, इनको सॉल्व लास्ट में करेंगे।
हमें हिंदी पढ़ने से पहले शब्दों का अर्थ पता होना बहुत ज़रूरी होता है, इससे हमें समझने में आसानी होती है। तो चलिए हम शब्दों का अर्थ देखते हैं। स्वर, तो वह वर्ण जिनका उपयोग हम स्वतंत्र रूप में करते हैं। तो स्वर वह हैं जिनका उपयोग हम स्वतंत्र रूप में कर सकते हैं। जैसे आज, तो आ में आ जो है उसको हम स्वतंत्र रूप में उपयोग कर रहे हैं। इस प्रकार से स्वरों को हम स्वतंत्र रूप में उपयोग करते हैं। स्वरों के यहाँ पर प्रकार दिए गए हैं। तो देखिए ह्रस्व स्वर कौन से होते हैं? तो वह स्वर जिनके उच्चारण में कम समय लगता है, मतलब हम जब बोलते हैं तो हमें कम समय लगता है, तो वो कहलाते हैं ह्रस्व स्वर। दीर्घ स्वर मतलब वह स्वर जिनके उच्चारण में अधिक समय लगता है, अर्थात जब हम इन स्वरों का उच्चारण करते हैं तो हमें अधिक समय लगता है, तो वो कहलाते हैं दीर्घ दीर्घ स्वर। अब देखिए दीर्घ स्वर का उपयोग करते हैं तो अधिक समय लगता है, लेकिन उससे भी अधिक यदि समय लगता है हमें स्वरों का उपयोग करने में, तो वो कहलाते हैं प्लुत स्वर। तो वह स्वर जिनके उच्चारण में दीर्घ स्वर से भी अधिक समय लगता है वह कहलाते हैं प्लुत स्वर। जैसे हम किसी को पुकारते हैं, राम, श्याम, राजू, तो ये जब हम लंबा खींचते हैं तो इसमें अधिक समय लगता है हमें, तो ये कहलाते हैं प्लुत स्वर। अब देखिए जीभ के भाग के आधार पर तीन प्रकार के स्वर दिए गए हैं। तो जीभ का हम जब आगे का भाग यूज़ करते हैं तो वह कहलाते हैं अग्र स्वर। दूसरा आता है मध्य स्वर, मतलब हम जीभ के बीच का भाग का उपयोग करते हैं तो वह कहलाते हैं मध्य स्वर। देखिए शब्द से समझ में आ रहा है अग्र मध्य पश्च, मतलब यहाँ पर जीभ की बात हो रही है कि जीभ का अग्र भाग, मध्य भाग और पश्च भाग। तो वह स्वर जिनमें जीभ का आगे का भाग यूज़ होता है अग्र स्वर हो गए। वह स्वर जिनमें जीभ के मध्य का भाग यूज़ होता है वो मध्य स्वर हो गए। तो वह स्वर जिनके जिनमें जीभ के पीछे का भाग यूज़ होता है वह कहलाते हैं पश्च स्वर। चलिए आगे बढ़ते हैं। विव्रत, विव्रत का अर्थात होता है मुख का खुलना, विव्रत अर्थात खुलना, संव्रत यानी बंद होना, अर्धविव्रत मतलब आधा खुलना, अर्ध संव्रत यानी आधा बंद होना। तो देखिए विव्रत स्वर कौन से होते हैं? वह स्वर जिनके उच्चारण में मुख द्वार पूरा खुल जाता है, है ना, पूरा खुलता है। अर्धविव्रत की बात करें तो वह स्वर जिनके उच्चारण में मुख द्वार आधा खुलता है, मतलब हमारा मुख आधा खुलता है। अर्ध संव्रत वह स्वर जिनके उच्चारण में मुख द्वार आधा बंद होता है।
संव्रत वह स्वर जिनके उच्चारण में मुखद्वार लगभग बंद होता है। देखिए अब अव्रतमुखी और व्रतमुखी ये भी दो प्रकार के होते हैं। तो अव्रतमुखी अर्थात व्रत नहीं बनता है मुंह में, दूसरा व्रतमुखी अर्थात ओठ गोलाकार हो जाते हैं, व्रत बन जाता है। तो देखिए वह स्वर जिनके उच्चारण में ओठ गोलाकार नहीं होते हैं वह कहलाते हैं अव्रतमुखी, और वह स्वर जिनके उच्चारण में ओठ गोलाकार होते हैं तो वह कहलाते हैं व्रतमुखी, अर्थात व्रत जैसे हो जाते हैं। अब देखिए अनुनासिक निनुनासिक है ना, तो निनुनासिक वह स्वर जिनके उच्चारण में हवा मुख से निकलती है, अर्थात सिर्फ मुख से निकलती है, नाक से नहीं निकलती, तो वह कहलाते हैं निनुनासिक। अनुनासिक में देखिए तो वह स्वर जिनके उच्चारण में हवा मुंह और नाक दोनों से निकलती है तो वह कहलाते हैं निनुनासिक। अब देखिए यहाँ पर अघोष और सघोष, तो वह स्वर जिनके उच्चारण में स्वर तंत्रियों में कंपन होता है। देखिए हम जब बोलते हैं तो हमें भी महसूस होता है कि कंपन होता है। सघोष मतलब वह स्वर जिनके उच्चारण में स्वर तंत्रियों में कंपन होता है, और अघोष में अघोष मतलब जिनमें कंपन नहीं होता और सघोष में कंपन होता है। यहाँ पर देखिए सघोष मतलब कि वह स्वर जिनके उच्चारण में स्वर तंत्रियों में कंपन होता है, अघोष अर्थात वह स्वर जिनके उच्चारण में स्वर तंत्रियों में कंपन नहीं होता है। अब देखिए यहाँ पर मुख से हवा निकलने के आधार पर अल्प प्राण और महाप्राण दिया गया है। अल्प प्राण यानी वायु, अल्प यानी कम, तो कम हवा जब मुंह से निकलती है तो वह कहलाते हैं अल्प प्राण, और जब ज़्यादा वायु मुंह से निकलती है तो वह कहलाते हैं महाप्राण। तो देखिए यहाँ पर वह स्वर जिनके उच्चारण में मुख से कम हवा निकले, मतलब हमारे मुख से जब कम हवा निकलती है और हम स्वर का उच्चारण कह, करते हैं तो वह कहलाते हैं अल्प प्राण। वह स्वर जिनके उच्चारण में मुख से ज़्यादा हवा निकले वह कहलाते हैं महाप्राण। देखिए यहाँ पर अब व्यंजन आ गए, स्वर का पार्ट खत्म हो गया अपना, अब आ गए अपने व्यंजन। तो व्यंजन वह वर्ण जिनका उपयोग हम स्वर के साथ करते हैं, मतलब व्यंजन का उपयोग हम स्वतंत्र रूप में नहीं करते हैं। जैसे कोई भी शब्द ले लें हम, जैसे क है तो क में अ जुड़ा रहता है तब पूर्ण क बनता है, तो वह व्यंजन है क, और इसका हम स्वतंत्र रूप में उपयोग नहीं करते हैं, स्वर के साथ कहते हैं, मतलब उसके साथ में अ जुड़ा रहता है। तो व्यंजन वह वर्ण जिनका उपयोग हम स्वर के साथ करते हैं वह कहलाते हैं व्यंजन। तो देखिए व्यंजन के प्रकार भी दिए गए हैं। स्पर्श व्यंजन, तो वह व्यंजन जिनका उच्चारण करने पर हवा कंठ, तालु, मूर्धा, दांत, ओठ को स्पर्श करती है, मतलब हवा स्पर्श करती है तो स्पर्श व्यंजन हो गए। देखिए हम इसको ऐसा भी देख सकते हैं कि जीभ, जीभ का भाग जैसे कंठ में स्पर्श कर रहा है, तालू में कर रहा है, मूर्धा दांत होंठ में कर रहा है, तो इस प्रकार से भी हम याद रख सकते हैं। ऊष्म या संघर्षी व्यंजन, तो वह व्यंजन जिनका उच्चारण करने पर मुख में किसी भी स्थान पर घर्षण या रगड़ होता है। तो देखिए, जब जब भी कहीं पर घर्षण या रगड़ होता है तो हम जानते हैं कि ऊष्मा उत्पन्न होती है, तो इसलिए इन्हें ऊष्म भी कहा जाता है। संघर्षी मतलब घर्षण होता है, इस कारण इन्हें संघर्षी भी कहा जाता है। अगला देखिए उत्क्षिप्त व्यंजन, तो वह व्यंजन जिनका उच्चारण करने पर जीभ ऊपर उठती हैं, मूर्धा को स्पर्श करती हैं, फिर झटके से नीचे आ जाती हैं, तो ये कहलाते हैं उत्क्षिप्त व्यंजन। अयोगवाह, यह न तो स्वर है न ही व्यंजन है, इसलिए इन्हें अयोग कहा जाता है। लेकिन यह अपने साथ अर्थ लेकर चलते हैं, अर्थात अर्थ का वहन करते हैं, इस कारण इन्हें अयोगवाह कहा जाता है। तो चलिए देखते हैं आगे। देखिए ये दिए गए हैं अयोगवाह, जो अपन ऊपर एक बिंदी लगाते हैं उसको बोलते हैं अनुस्वार, और साइड में जो बिंदी लगाते हैं दो, वह कहलाते हैं विसर्ग। तो ये दोनों अयोगवाह वर्ण हैं। देखिए यहाँ पर वर्ण या ध्वनि क्या होती है, हम बहुत देर से बात कर रहे हैं वर्ण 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 वर्ण, तो वर्ण होता क्या है ये देखिए। वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है और वर्ण को ही हम ध्वनि कहते हैं। तो देखिए वर्ण और ध्वनि में कंफ्यूज नहीं होना है, वर्ण और ध्वनि एक ही होता है। सबसे छोटी इकाई वर्ण को भी बोलते हैं और ध्वनि को भी बोलते हैं। अब देखिए भाषा, तो भाषा वह माध्यम है जो हमें एक दूसरे से जोड़ता है और हमारी अनुभूतियों को एक दूसरे को बताने में मदद करता है। मतलब यदि हमें बात करना है, हमें अपनी अनुभूतियाँ साझा करनी है या बतानी है, तो हम भाषा का उपयोग करते हैं। भाषा शब्द की उत्पत्ति संस्कृत के भाष शब्द से हुई है। जो जो कुछ हम बोलते हैं तो बोलने को संस्कृत में भाष कहा जाता है। चलिए आगे चलते हैं। अब बात करते हैं भाषा की इकाइयों के बारे में। यहाँ पर देखिए आप छोटी से बड़ी दी हैं, तो सबसे छोटी इकाई कौन सी होती है? <clears throat> वर्ण या ध्वनि। वर्ण या ध्वनि से मिलकर क्या बनता है? अक्षर। जैसे क, तो क और अ मिलकर क्या बना? अक्षर बना। क भी ध्वनि है और अ भी ध्वनि है, या फिर क क भी वर्ण है और अ भी वर्ण है, दोनों मिलकर क्या बन गए? अक्षर। अक्षर से बनता है पद या शब्द। तो अक्षरों को मिलाया, जैसे दो अक्षरों को हमने मिलाया तो वो क्या बन गया? पद या शब्द बन गया। जैसे राम, तो राम शब्द बन गया। इस प्रकार से पद या शब्द, पदबंध, उपवाक्य और वाक्य, तो ये छोटी से बड़ी इकाइयाँ हैं। अब इन्हीं को हम उल्टा कर दें तो बड़ी से छोटी इकाइयाँ आ जाती है। वाक्य, उपवाक्य, पदबंध, पद या शब्द, अक्षर, ध्वनि या वर्ण। इनमें कंफ्यूज नहीं होना है, इसके लिए हम अलग से वीडियो बनाएंगे, अलग से इसको समझेंगे, बड़ा चैप्टर है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ये आपको क्रम याद रखना है क्योंकि ये क्रम से क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में। बस अब यहाँ पर देखिए कि वर्ण कितने प्रकार के होते हैं। तो वर्ण होते हैं दो प्रकार के, स्वर और व्यंजन। अब वर्णों की संख्या की बात करते हैं हम, तो वर्णों की संख्या के संख्या उच्चारण और लिखने के आधार पर अलग-अलग होती हैं। जो हम मुंह से बोलते हैं, उच्चारित करते हैं, उसमें अलग संख्या होती है और जो हम लिखते हैं उसमें अलग होती है। तो देखिए यहाँ पर उच्चारण के आधार पर दस स्वर होते हैं और पैंतीस व्यंजन होते हैं, तो कुल कितने हो गए? पैंतालीस वर्ण हो गए। अब देखिए लिखने के आधार पर हम तेरह स्वर का उपयोग करते हैं और पैंतीस व्यंजन होते हैं और चार होते हैं संयुक्त व्यंजन। इस प्रकार से बावन वर्ण हो जाते हैं। तो लिखने में बावन होते हैं और उच्चारण के आधार पर पैंतालीस वर्ण होते हैं। यहाँ पर देखिए स्वर दिए गए हैं, प्रयोग के आधार पर दिए गए हैं कि लिखने में दस होते हैं और वो लिखने में तेरह होते हैं और बोलने में दस होते हैं। तो देखिए बोलने में कौन कौन से हैं दस? अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ए, ऐ, ओ, औ। तो ये होते हैं बोलने में, जिनको हम बोलने में उपयोग करते हैं। अब देखिए लिखने में हम किन किन स्वरों का उपयोग करते हैं। देखिए अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, र, ए, ए, ओ, औ, अम, आ। तो इनको हम लिखने में उपयोग करते हैं। व्यंजन देखिए तो व्यंजन में पांच वर्ग दिए गए हैं, क, च, ट, त, प। देखिए ये कचट तप हमें याद रखना है, कचट तप इस प्रकार से आप याद रख सकते हैं। तो क, च मतलब यह इनके पहले वर्ण हैं, इन इन वर्गों के पहले वर्ण यही हैं, क, च, ट, त, प। तो ये हमको याद रखना है, इनमें से क्वेश्चन आते हैं, कचट तप है ना। तो क वर्ग के अंतर्गत कौन कौन से आते हैं व्यंजन? क, ख, ग, घ, ण, है ना। अब च च वर्ग के अंतर्गत क्या क्या आते हैं? च, छ, ज, झ, ञ। ट वर्ग के अंतर्गत आते हैं ट, ठ, ड, ढ़, ढ, ड़, ण। त वर्ग के अंतर्गत आते हैं त, थ, द, ध, न। प वर्ग के अंतर्गत प, फ, ब, भ, म। अब देखिए यहाँ पर अंतस्थ व्यंजन दिए गए हैं। कौन कौन से अंतस्थ व्यंजन? य, र, ल, व, है ना। और ऊष्म व्यंजन कौन से हैं? श, स स, ह। संयुक्त व्यंजन कौन से हैं? क्ष, त्र, ज्ञ और श। चलिए आगे और पढ़ते हैं डिटेल में।
देखिए द्विगुण एवं संयुक्त व्यंजन दिए गए हैं यहाँ पर। तो द्विगुण व्यंजन कौन से होते हैं? ड़ और ड़, ये है द्विगुण व्यंजन है। ड भी है, ड़ भी है, ढ भी है, ड़ भी है। तो इनका दो गुण है इनमें, तो इसलिए इनको कहते हैं द्विगुण व्यंजन। अब देखिए संयुक्त व्यंजन कौन से हैं? तो संयुक्त व्यंजन कौन से हैं? क्ष, त्र, ज्ञ, श्र। देखिए ये बने कैसे हैं, यहाँ पर भी देख लीजिए। संयुक्त तो बोल रहे अर्थात दो व्यंजनों के योग से बन रहे हैं। तो देखिए दो व्यंजन कौन कौन से हैं, इनमें से क्वेश्चन आते हैं तो इनको आप याद रखिए, समझ लीजिए, है ना। तो देखिए जैसे इच्छा, इच्छा, इच्छा किन दो व्यंजनों से मिलकर बना है? तो देखिए क और श, इन दोनों को जब हमने मिलाया तो बन गया इच्छा। तो इसको अंग्रेजी में के एस एच ए लिखते हैं, है ना। तो ये आपको याद रखना है इनको सभी को। त धन र मिलकर बना है त्र, ज धन य मिलकर बना है ज्ञ, और श धन र मिलकर बना है श, है ना। तो इनको याद रखना है। आप स्क्रीनशॉट आप चाहें तो किस हर पेज का आप स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हैं। अब देखिए विदेशी शब्द जिनका हम हिंदी में प्रयोग करते हैं, है ना। तो अरबी फारसी शब्द कौन से हैं ये हमें पहचान होनी चाहिए। अंग्रेजी शब्द कौन सा है, हिंदी का शब्द कौन सा है। तो देखिए यहाँ पर जो क ख ज ज़ फ ये हैं, तो इनमें जब नीचे बिंदी लगा दी जाती है तो वो अरबी फारसी बन जाते हैं, मतलब नुक्ता या तल बिंदु लगा देते हैं इसमें नीचे, तो ये अरबी या फारसी कहलाते हैं। याद नहीं करना, ज़्यादा से ज़्यादा हमें समझना है। चलिए अंग्रेजी वर्ण देखिए, जिसमें अर्ध चंद्र बिंदु लगा होता है वो होता है अंग्रेजी वर्ण। सिर्फ समझना है हमें, देखना है, समझ आ जाएगा। चलिए यहाँ पर उच्चारण करने में लगने वाले समय के आधार पर स्वरों का वर्गीकरण किया गया है। तो देखिए उच्चारण करने में हमें किसी में कम समय लगता है, किसी में अधिक लगता है और किसी में और अधिक लगता है। तो देखिए ह्रस्व स्वर मतलब जिनमें हमें उच्चारण करने में कम समय लगता है। तो देखिए कौन से स्वर हैं वो, अ ई उ। देखिए आप बोल कर देखिए कि आपको बोलने में कम समय लगेगा। दीर्घ स्वर मतलब जिनमें अधिक समय लग रहा है, जैसे आ ई उ ए ऐ ओ औ आ। देखिए इनमें ज़्यादा समय लग रहा है आपको बोलने में। आप साथ में उच्चारित करते चलिए, आपको सब चीज़ समझ आती रहेगी, है ना। तो चलिए अगला प्लुत स्वर। प्लुत स्वर में दीर्घ स्वर से भी अधिक समय लगता है। जैसे राम, हम किसी को भी पुकारते हैं तो लंबा खिंचाता है, तो वो जो लंबा खिंचाता है वो होता है प्लुत स्वर। चलिए आगे यहाँ पर उच्चारण करते समय जीभ के भागों के प्रयोग के आधार पर स्वरों का वर्गीकरण किया गया है। तो देखिए हम जीभ का भाग कौन-कौन सा यूज़ करते हैं। तो देखिए हमने अभी पहले भी देखा था अग्रभाग, मध्य भाग, पश्च भाग, है ना। तो जीभ का जब हम अग्रभाग यूज़ करते हैं तो कौन से स्वर आते हैं, देखिए ई, ई, ए, ऐ, मतलब इनमें जीभ का आगे का भाग उपयोग हो रहा, हो रहा है। अब मध्य भाग में देखिए अ, अ में जीभ का मध्य भाग उपयोग हो रहा है। पश्च भाग उपयोग किन स्वर में होता है, तो देखिए आ, उ, ऊ, ओ, औ, आ। आप बोलते जाइए, साथ में आपको समझ आता जाएगा। यहाँ पर उच्चारण करते समय मुंह के खुलने के आधार पर स्वरों का वर्गीकरण किया गया है। तो देखिए विव्रत, विव्रत अर्थात इसमें मुंह पूरा खुल जाता है, है ना, और संवृत लगभग बंद होता है। तो विव्रत संवृत दोनों एक दूसरे के अपोजिट हो गए। अब देखिए विव्रत, अर्धविव्रत और संवृत, अर्ध संवृत दिया है। तो विव्रत में देखिए आप आ, आ को बोल के देखिए आ, तो मुंह पूरा खुल रहा है। अर्धविव्रत मतलब मुंह आधा खुल रहा है। देखिए अ, ए, है ना, ऐ, अ, ऐ, औ, आ, तो इनमें हमारा मुंह आधा खुल रहा है। अर्ध संवृत में देखिए इसमें हमारा मुंह आधा बंद होगा, जैसे ए, ओ, है ना। देखिए आप उच्चारण करके देखिए आपको समझ आएगा। संवृत लगभग इसमें मुंह बंद होता है हमारे, जैसे ई, ई, उ, ऊ, है ना, तो हमारा मुंह लगभग बंद रहता है। यहाँ पर उच्चारण करते समय ओठों की स्थिति के आधार पर स्वरों का वर्गीकरण किया गया है। तो देखिए ओठों की स्थिति देखते हैं। ओठों की स्थिति या तो व्रतमुखी होती है या अव्रतमुखी होती है, अर्थात या तो गोलाकार होगी या गोलाकार नहीं होगी। तो अव्रतमुखी देखिए जिसमें मुंह गोलाकार नहीं होता है। देखिए अ, आ, ई, ई, ए, ऐ, इसमें व्रत नहीं बन रहा है, मतलब गोलाकार ओठ हमारे नहीं हो रहे हैं। अब व्रतमुखी में देखिए उ, ऊ, ओ, औ, आ, इसमें हमारा मुंह गोल हो रहा है, मतलब हमारे ओठ गोल हो रहे हैं। चलिए आगे देखते हैं। देखिए यहाँ पर उच्चारण करते समय हवा के मुंह व नाक से निकलने के आधार पर स्वरों का वर्गीकरण किया गया है। तो देखिए जब हमारी नाक और मुंह दोनों से हवा निकलती है तो वह कहलाते हैं अनुनासिक, और सिर्फ मुंह से हवा निकलती है तो वह कहलाते हैं निनुनासिक या मौखिक। तो देखिए यहाँ पर निनुनासिक या मौखिक शब्द कौन से हैं या वर्ण कौन से हैं, तो देखिए अ, आ, ई, ई, ए आदि, ये क्या हैं, निर्नुनासिक है, या इनमें सिर्फ मुंह से हवा निकल रही है। अब देखिए अनुनासिक आ, आ, ई, उ, ऊ, देखिए इनमें हमारी नाक, नाक से भी हवा निकल रही है, मतलब नाक का उपयोग भी हो रहा है। तो आपको समझ आ गया होगा। चले आगे बढ़ते हैं।
देखिए, वह वर्ण जिनका उच्चारण करने पर हवा मुख से निकलने से पहले कंठ, तालु, मूर्धा, दांत, ओठ को स्पर्श करती हैं। तो देखिए यहाँ पर दिया गया है कंठ, तालु, मूर्धा, दांत, ओठ, ये पांच जो हमने पांच वर्ग देखे थे वही दिए हैं यहाँ पर। कचट तप, है ना, तो क च ट त प, आप गले से स्टार्ट कीजिए, कंठ से स्टार्ट कीजिए और ओठ पर आ जाइए। तो और कचट तप को रख लीजिए सीधा। क कंठ में आ गया, च आपका तालु में आ गया, ट आपका मूर्धा में आ गया, त आपका दांत में आ गया और प आपका होठ में आ गया। मतलब कि आप कंठ से ओठ की ओर आइए और कचट तप को वैसा जमा लीजिए, है ना। तो कंठ शब्द कौन से हैं? क ख ग घ ण इ इंग इंग इंग, इसको इंग बोलते हैं, ण नहीं बोलते, है ना। अब देखिए तालु शब्द कौन से हैं? च छ ज झ इ, है ना। मूर्धा शब्द कौन से हैं? ट ठ ड ढ ण। दंत शब्द कौन से हैं? त थ द ध न। और ओठ शब्द कौन से हैं? तो इसमें देखिए प फ ब भ म, है ना। आपको याद रखना है, कंठ से ओठ की ओर आना है और कचट तप को वैसे ही जमा लेना है। मतलब कंठ का उपयोग क वर्ग, तालु का उपयोग च वर्ग, मूर्धा का उपयोग ट वर्ग, दांत का उपयोग त वर्ग, ओठ का उपयोग प वर्ग। आप बोल कर देखिए कि जैसे क ख ग घ ङ बोल रहे तो इसमें हमारा कंठ उपयोग हो रहा है, है ना। जैसे च छ ज झ इ बोल रहे तो हमारा तालु उपयोग हो रहा है, मतलब कंठ से थोड़ा आगे वाला भाग। अब मूर्धा देखिए जीभ के जस्ट ऊपर वाला भाग जिसमें उपयोग हो रहा है, ट ठ ड ढ ण, है ना। तो इसमें हमारा मूर्धा उपयोग हो रहा है, इसलिए हम मूर्धा बोलते हैं, है ना। दांत, जिसमें दांतों का उपयोग हो रहा है, त थ द ध न, देखिए ये दांत, दांत में हमारी जीभ टकरा रही है, दांतों का उपयोग हो रहा है, है ना। ओठ, इसमें सिर्फ ओठों का उपयोग होता है। प, देखिए हमारे होठ जुड़ते हैं इसमें, प फ ब भ म, है ना। तो ओठों का उपयोग हो रहा है इसमें, तो ये ओष्ठ हो गए। चलिए आगे बढ़ते हैं। वह वर्ण जिनका उच्चारण स्वर और व्यंजन के बीच होता है, मतलब न स्वर न व्यंजन, इन दोनों के बीच में होता है, तो ये होते हैं य र ल व, है ना। इनको अंतस्थ व्यंजन कहते हैं, मतलब बीच में जिनका उपयोग होता है, य र ल व। यहाँ पर देखिए यह तालव्य है, र वत्स्य है, ल विवत्स्य है और व दंतोष्ठ्य है, है ना। और यहाँ पर देखिए चारों सघोष और महाप्राण है। सघोष अर्थात घर्षण हो रहा है इनको बोलने में, है ना। और महाप्राण यानी अधिक वायु निकल रही है, य र ल व, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं।
वह वर्ण जिनका उच्चारण करने पर हवा मुख में किसी स्थान विशेष से रगड़ या घर्षण कर निकले। तो देखिए यहाँ पर उसमें या संघर्षी व्यंजन दिए गए हैं। इन शब्दों का अर्थ भी हमने पहले देख चुके हैं, तो आपको अच्छे से समझ आ रहा होगा। देखिए यहाँ पर दिए गए हैं स, श, स, ह, है ना। तो इनको देखिए, ये स जो स शहर वाला है ये है तालव्य, इसमें तालु का उपयोग होता है। और स षटकोण वाला जो है इसमें मूर्धन्य उपयोग होता है। स सरोते वाला इसमें वत्स अर्थात दंत मूल्य मसूड़ों का उपयोग होता है। और ह, ह देखिए इसमें स्वरतंत्रीय या कंठ के भीतर का भाग उपयोग होता है। अब देखिए अघोष महाप्राण मतलब स, श और स, ये अघोष और महाप्राण है। अघोष मतलब इनमें घर्षण नहीं होता है, महाप्राण है अर्थात इनमें से मतलब इनको जब हम उच्चारण करते हैं तो वायु अधिक निकलती है मुंह से। अब देखिए सघोष महाप्राण मतलब घर्षण हो रहा है और वायु भी अधिक निकल रही है, तो वह है है। वह वर्ण जिनका उच्चारण करने पर जीभ ऊपर उठकर मूर्धा से टकराती हैं फिर झटके से नीचे आ जाती हैं, तो वह कहलाते हैं उत्क्षिप्त व्यंजन। तो देखिए ये इस इनको उपयोग करने में मूर्धा का उपयोग होता है, अर्थात जीभ ऊपर टकराती है मूर्धा में तो मूर्धा का ही उपयोग होगा। देखिए ड़ ड़ है ना, तो दोनों का उपयोग जब हम कर रहे हैं तो जीभ देखो ड़, जीभ ऊपर गई, मूर्धा से टकराई और झटके से नीचे आ गई, ड़ ड़ है ना, तो दोनों क्या है, मूर्धन्य है। देखिए अब इसमें ड़ ड़ में दोनों में अंतर है, तो ड़ जो है ये सघोष अल्प प्राण है, मतलब इसका जब हम उपयोग कर रहे हैं तो घर्षण भी हो रहा है और वायु कम निकल रही है। और ड़ इसको उपयोग जब हम कर रहे हैं तो ये सघोष तो है, घर्षण तो हो रहा है, लेकिन इसमें वायु अधिक निकल रही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए दोस्तों ये आपके पास फिर से क्वेश्चन आ गए हैं, तो ये तो मैं सॉल्व कराऊंगा नहीं, ये तो आपको ही करना पड़ेगा, क्योंकि इतना सारा समझाया है तो जायज़ सी बात है कि ये आपको ही करना चाहिए। तो आप इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर ऐसे भी देखकर कर सकते हैं। तो इनको आप पढ़ते जाइए, समझते जाइए और बोलकर उपयोग कीजिए। समझ आया होगा आपको, तो इसी अनुसार आप इनको सॉल्व कीजिए। ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है, सिर्फ बारह ही हैं। ये यहाँ पर उत्तर माला भी दी है, आप उत्तर चेक कर चेक कर सकते हैं इनके। धन्यवाद दोस्तों, आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, तो अगला वीडियो मैं जो भी बनाऊंगा वो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाएगा। पिछला वीडियो आपको यदि देखना है तो आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं। धन्यवाद।